तो आज हम लोग आपको बताने वाले हैं डाइगोनल स्केल के बारे में पूरा डाइगोनल स्केल में क्या कैसे होता है और बित कुश्चन कुश्चन भी आपको बताएंगे अगर आपको अच्छा लगेगा तो पूरा लास्टिक वीडियो को देखिएगा लाइक किजिगा सुट के बारे ही में बताएंगे लेसे पूर पिछली विडियो आया थी थी के अंदर हम लोग ने से कुसले बदे के बारे में चर्शा किये थे सिकेल का ही एक टाइफ है। जेशें वस Means का एक है प्लेन cinnamon के है कि दुसरा है डाइगोनल तीसरा है कर नियर इसके अंदर हम ल डाइगोनल स्केल और नियर स्केल तो हम लोगों ने कल प्लेन स्केल के ऊपर बात किया था प्रब्लम भी किये थे अगर आप नहीं देखे हमारा पिछला वीडियो तो जाकर एक बर देख लिए उसमें आपको यूनिट और आड़ेफ के बारे में भी बताया गया है यूनिट और आरेफ हम बहुत ही इंपोर्टेंट टॉपिक है इस स्केल चेप्टर के लिए इसके बिना कोई भी सवाल नहीं बनेगा यह रहा इस पर जादा टाइम नहीं लेते हैं डाइरेक्ट हम लोग डाइगोनल स्केल के बारे में बात करते हैं डाइगोनल स्केल बहुत ही सिंप है काई है के है ऐती है किलोमिटर हीक्तोमितर डेकामीटर इस लगातार है तीन कुछ यूनिट या दिए 1 लेलbud फीलिख कोई तिया मीटर डिएटरल सेवलब हने कए दिशल लेल्पटर किसी भी एक सथ एक यह पर दो करते हैं तो उशो ब हो ют सकित लोगे कि अन्दर आपको बतायंगे कि इसका डाएक एक नाम बनाएंगे यां पर आपके सामने तुACSP नाम diagonal scale क्यों पर ऐसी पर एक छोटी सी प्रब्लम हम लोग देख लेते हैं जो इस प्रब्लम को हम लोग से प्रब्लमह मह उते सीमपल है कि इसे मोला जा रहा है कॉंस्ट्रक्ट एक डाइगोनल एसकेल हमने क्या करना है एक diagonal scale बनाना जो हमको question में होगा जिसमें RF given है कभी कभी नहीं होगा था हमें समाजना पड़ेगा कि इसमें RF को इसे निकालते हैं जो हम पिछले वीडियो में बताया है उसका sewing हमको बताना है yard feet and inch yard feet and inch हम बुले हैं कि समयना खाते वे आपको हम वीडियो में बताएंगे question के थुरू कि कैसे कैसे करें तो किलो मीटर मीटर के बारे में तो बता दी है वह तो मारा मैट्रिक्स सिस्टम था लेकिन अब ब्रेटिस यूनिट सिस्टम भी होता है ब्रेटिस सिस्टम के अंदर आता है yard feet और इंज इसके बारे में हम अपने पिछले वीडियो में बता रखे हैं कि कैसे कैसे चेंज हो लेकिन कोई बात नहीं घबराने की बात इस वीडियो में थोड़ा सा उसके बारे हम चर्चा करेंगे पूरा वीडियो अन तक देखिएगा अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब भी कर देजिएगा अब जिकिए जिस कुशन में लिखा हो मेजर अब टू 4 yard मेजर अब से उपर की 1.27 yard कहां से कहां तक है कुशन बहुत ही सिंपल था देख चुके हैं अब कुशन को रखते हुए आप लोग भी और एक और बात बहुत आजमी जो होता कुशन देखें बनाना सुरू कर दिए ऐसा नहीं करना कुशन को दो में देके पढ़ लेना होता क्या है इतना दिया हुए आपने सुदा के लिए अलग से उसमों करना पड़ेगा जो कितना है क्या कि यार्ड को कोई भी डॉइंग सीट पर दिखा नहीं सकते हैं यार्ड समझ रहेन मों कुछ ज्यादा ही बढ़ा हो जाता तो उसको द्रुइंग सीट पर कैसे दिखाएंगे तो के लिए कनवर्ट कहने के लिए हमारा सब कुछ सिस्टा में उसको फॉलो करते वहां तक जाएंगे आप देखिए हम आपको बताया थे हारफ कल के वीडियो में पताया थे आप इसको बोलते लोड लेंध ऑफ ड्रोइंग लेंध अब इसको में लिए अब देखिए जो जो है उसके जगापर पुट कर देंगे दो चीज हमको पता है तिसरा फाइंड करना तो एकदम इजी है 1 by 32 is equal to LOS by कितना 4 yard LOS is equal to length of scale is equal to 4 by 32 लेकिन याद रखेंगे कि यहां पर जो 4 है हमारा yard में है और yard से हमको इसको चेंज करके लिए जाना सेंटीमीटर में तो जो चेंज कैसे करते हैं अपने पिछले वीडियो में आप बता रखे हैं फिर भी यहां पर थोड़ा सा मुसके बार में चर्चा कर देते हैं ध्यान से देखिए गए बहुत important है और इसी question में नहीं हर एक question में इसका कहीं नहीं यूज आता है इसका आएगा इस विडियो सिस्टेम का नहीं तो मैट्रिक सिस्टेम का लेकिन यूज आना ही आना है नहीं आया तो सबसे अच्छा है 1 yard is equal to कि कितना होता है बताईए कल बैता या था थिरी फीट कि फीट और फूट में कोई अंतर नहीं कल भी बताते है इसका एक बचन हुआ फूट बहुब चन हुआ फीट तो इसमें थोरा सा ध्यान ने चाहिए है याड में ऐस लगा देते इसमें यह करते लेकिन इंच में इंचेस कर देते हैं लेकि इसमें अलग होता है जैसे तूथ और तीथ में होता उसी तरह यहां फूट और फीट में इसकल तो टूवर इंच इंच होता है अब हुल इंच है ओन फाइंच, इसकल तू हमारा होता है 3.54 सेंटीमीटर दो ध्यान देने की चीजिए और bearings राशे थाला याड रखने में थ्वाड़ा, कि दिक्कत होचता चाहित है मेवी, इस इस पर ध्यान रखना है भूकु तूर गइंच त्यमा में रख वन यार्ड इसकल तो 3 feet होता है तो feet में बदलने के लिए sorry तो feet में बदलने के लिए 3 से multiply करेंगे अब 3 feet इतना feet हो गया 12 इसको गुना करने में 12 आएगा अब 1 foot is equal to कितना inch होता है वही महले 1 feet is equal to कितना inch होता है यहां पर देख सकते हैं कि यहां पर महला की दिखने में तो आशा दिकत होगे यह वीडियो में कट गया आशा है यह देखिए इसे होता है बोले उससे समाझ में आही किया होगा इतना inch होता इसको multiply 12 कर देंगे ठीक है और देखिए इतना inch होगा इस inch को हमको centimeter में बदलने के लिए कितना से multiply करना होता है इतना होता है इतना से multiply करते हैं इतना inch है हमारे पास 144 इसको multiply करने पर 144 इसको multiply कर देंगे 2.54 और बाइल में 32 है तो 32 ही रहेगा इसमें कोई changing नहीं होता उपर में total गुना करेंगे तो कितना हैगा हमारा approach आजाएगा दो पॉइंट से नीचे में 0 आजाएगा और इसको गुना करने पर आएगा हमारा 36576 हम इसके जब काल्कुलेटर का यूज किये हैं आप महां पर कैल्सी का यूज कर सकते हैं पर ज्यादा सही रहेगा कि हम लोग भी हाथ सही करें इससे कर जाएगा 1143 अब 1143 को हम लोग लिख सकते हैं 11.43 सेंटीमिंटर अब इस चीज को हम लोग कॉपी पर द्रॉइंग सीट पर इजी से बना सकते हैं इतना जगा मारे पास होता है कि हम इसको ड्रो कर सके अला की राइटिंग उतना सही नहीं लगा होगा इसके लिग ये लिजे और इसको इसे वीडियो पहुच करके नोट डाउन कर लिजे फिर आगे बढ़ेंगे ठीक है अब लगता है कि हमको आप लोग नोट कर लिए हुएगा अगर आपको इसमें टिकत है यूनिट कर मरजन में तो आप हमारा पिछले वीडियो में जाकर एक पर देख सकते हैं कि यूनिट क इसको आप भी रख लीजे और जो हम बना रहे था हमारे साथ नहीं बनेएगा हम बना लेंगे उसके बाद आप बनेएगा इसे होगा ना कि आप हर एक छोटी-छोटी चीजों को भी बारी किसे देख पाई कि कुछ खास नहीं है अलब भारी नहीं है करना चाहिएगा देखते हम इजी है और नहीं करने वाले के लिए तो कुछ कहीं नहीं सकते हैं 11.43 11 हमारा यह रहा and 4 3 यह के घंची मेरा एच भी पैंसिल होगा वालकिए मगली बता चुकी है कि हाप एच भी पैंसिल का यूज करते हैं कि यहां से एक एंगल लेंगे जहां पर हमारा 2H Pencil का यूज करेंगे ठीक है यह जो में डिस्टेंस से यहां पर दर्साना नहीं होता है कुछी भी एंगल पिल ले सकते हैं एक दम नॉर्मल सा और इसको कितने भागा में बाटेंगे ते मेजर आपको जहां तक हमारा होता है उ और स्केल के माँ जाहता से भी कर से देखिए एक दो अधी चार अब चारों पॉइंट को हम इस लास्ट वले पॉइंट से मिला देंगे कि रोलर स्केल का युज हम लिए ज़्यादा करते हैं कяжके कहीं भी इसको इसलिー कैडी भी कर सकते हैं और जो हमारा होता नयिए पैरलर लाय युडिर से भी कर सकते हैं और अन्रीנה कर मまだ ज्रुटरियन के दरुटरोंनी कि हम अगर इस स्केल का यूज बेंड किजिए यह जा लाइन है कि खलका हलका होगा और यह उपर वाला लाइन यह टुमेर से होगा जै नीचे मीलाने हमारा वह वह पर वळाएची पीस नीचे वाला 2H Pencil से होगा, इतना चलता है, हो जाता है कभी कभी, अब देखे हमारा क्या था, याड से हम लोग को उतले हैं, फीट में, तो याड से फीट में बदनने के लिए इसको कल की वीडियो में से प्लेन स्किल में, दस भागों में बाते थे, उसको लेकिन इसमें दस याड से फीट में जाने के लिए तीन भागों में बातेंगे कि कि याड से, 1 याड is equal to 3 feet होता है, ठीक है, तो यह लिए तीन, इस पर तीन पॉइंट लेंगे, एक, दो, कि बहुत ही आजी है करना इसको, तीन भागों हम पहर तो किसी को भी बात सकते हैं, इस चारों से किसी को भी को या नमरिंग दे देते हैं जीरो कर नमरिंग के बारे में विताया थे हैं वन तू है कि यह राएज करेंगे के मिला देंगे पीजिसे एक डम अच्छे तरीके से मिलाइं जिसे देखने में को भी शहीं लगे और हमें भी कि अब जोटी चोटी जलती आना लगने लगती कि वो काग गलती कर दी है उस चीज सब को नहीं देखेंगे आप अब हाटा के चलेंगे अच्छा करेंगे कि महिनत कर रहें ना अब कि अब कि अब बढ़ दी है अब देखिए हम लोग याड से फीट में आ गया फीट से इंच में जाना है कि कि इंच में भी दिखाना ना 1.27 याड है तो 1 याड हुआ 2 फीट हुआ हमारा सेवेन हमारा इंच में चला जाता है देखिए हम आप साइड में करके दिखाते हैं आपको जैसे हला कि ठीक हम आप आपको बता सकते हैं जाब है हमारे कास कि वन कि यार्ड इसकल टू कितना हुआ थिरी फीट कि यार्ड में बदलेते हैं वन टू त्री फोर यार्ड था हमारा यहां पर एक यार्ड है लास्ट वाला यह एक यार्ड है इसको में बाटे हैं कितना तीन फीट में इसका नमरिंग देते हम लोग वन टू थी देख पा रहे हैंगे आप लोग सही से तीन अब जोखिए अब इसको क्या करना बारा भागों में बाटना है तो बारा भागों में बाटना इजी नहीं है लेकिन इसका एगदम इजी सा तरीका है देखिंगे कैसे बाटते यहां पर लाइन लेंगे यहां पर एगदम 6 काले लेते 6 cm क्योंकि 12 में बाटना है तो सबके लिए 0.50.5 cm हो जाएगा तो 12 एगदम परलेल लेंगे यह जो लाइन है हमको लेना तो एच भी है पुरा लेकिन अभी शुरूर में इसको नहीं तरह ही लेंगे ठीक है टूएच पैंसल से इसका हम बताते हैं यहां ले लिए सिंपल हादर किया है यह 0.5 यहां एक कि दूसरा माइन तीरा वन तीसरा चौथा पांट कि अज्शल को यह 2 अज़्व में दसमा रिवित द्रूम लेंगे तो नहीं तो यह 4 आपन लेंगे यह को रिंगा इसके पैरल्लन लाइन अगे आधा चेक कर लेंगे तैपैर लुए लाइन रहें प्रकार कि पैरलल नहीं होगा तो सारा चीज गलती हो सकता वहीं जा तो कि इस वाला लेंगे समस्टेश सेंटीमेटर लेंगे आराम से कोई जल्दी वाजे नहीं है आराम आशा वीडियो लंबा ही वाजागा तो देख लिजेगा ए रहा अधिक है और इसको एजी लिए अब देखे रोलर से स्केल जो है इसके सायता से हम यहां पर एक दम एजी से इसको उपर ले जाके मिला सकते है इसके पहला है अपर कैमरा इस विए से थोड़ा मुद्धिक्त थोड़ा देखने में यह नाप लोग को नहीं होने चाहिए इसलिए यहां से करते चलते हैं एक एक करके ठीक है ना हाला कि देख पार आए होंगे आप लोग यह जो है एच्पी पैंसिल से ही लाइटली चलाएंगे पूरा बारा पार्ट में इसको डिवाइट करेंगे हलका डार्क होना चाहिए नीचे वाला एकदाम हलका एच भी नहीं तुएच और यह जो कर रहे हैं यह मारा ही पैंसिल से ही लेकि उसको खलका पकर के चलाएंगे आसा नहीं कि जो दो से चपेंसिल को दवा रहे हैं पूरा एकदम ब्लैक व्लेक किया जा रहे है नहीं असा नहीं करना इस पर खास ध्यान लखिएगा जो साइट का इसका जो बॉक्स टाइप को बनाएंगे जो देखिएगा आप भी उसको हम लोग पूरा फूल गाढ़ा बनाएंगे जो पता छिले कि हां यह अलग है और यह अलग है कि पैंसिल हमेंसा सारा पैंसिल यूज कीजिएगा टुएज और एच्पी का ज्यादा यूज होता है अगर नहीं हो तो ली रही जिएगा जरूरी होता यह पैंसिल लेना ही लेना कि फिर ड्रॉइंग कैसे बनाएंगा इस अब सब सही मिल ला है न हाँ एक दो तीन चान गा का अए सब्सक्राइब होता कि इसको गाधा करेंगे उपर बल्ला लाइन को कि सपर बल्ला लेन को भी गाधा करेंगे कर ओफ जिन लेना फूरा करेंद हृए फिर एक यह व Chr. बिद्युपाति चाहिए जच चाहिए ना और यह Memphis यह पेंसिल है कि लगधा ने एच बेंसिल का यूज की है सो कि अब इसे सवाल हो जूरी तो आप लोग पूछ सकते हैं कॉमेंट में यहां पर भी लगे कि हाँ जो जो लाइन है कट किये हम इस लाइन पर जमारा याड वाला लाइन ठीक है उसके इस लाइन के परलबस को मिलाते चलेंगे कि अध्याइब कर दो कि याद रखेंगे यहां पर यूज करना जो भी मिला रहा है उसने के इसको टूब से मिलागे इसको एच पी से मिलेगा कि अब टाल नाइन जो है मारा है भी से होगा कि अध्याइब कर सकते हैं अब चाहें तो ठीक है थोड़ा सा यह लाइन आगे आगे आए जिसका आध्यान लखेंगे यहां नहों कि यहां हो ठीक है अधिक है इसका में जंब लेता है वह कुशिंगे तुरू बतांगे कि इसका डालते हैं कि यह एक रेक्टेंगल है दूसरा रेक्टेंगल है और तीसरा रेक्टेंगल है ठीक है वापस में रेक्टेंगल है रेक्टेंगल को एक से दूसरे डाइगोनल को मिला देते हैं इसलिए इसका नाम डाइगोनल स्केल लगते हैं इस टॉपी का नाम जो है डाइगोनल स्केल तो यह तीन लाइन है आप चैनल वे और सही बात है अगर आपको सही बना होगा तो परल्ल होगा है चो हमारा हो रहा है ध्यान देंगे और देख तीनों मारा लाइन परल्ल टीक है जाई इसका नाम देंगे तो त्री फॉर फाइम सिक्स सेवें एट नाइन टेन तुर्ट से यह पूरा बारा पाथ है इसका नाम एक्दम आनाम से देंगे और हम लोग इसको बारा पाथ हम बार चुके हैं सब कुछ कर चुका अब देखिए इसको तो यह वाइन टो त्री फॉर फाइव शिक्स सेवें एट नाइन टेन टीक है अब सिंपल यह बताना कितना है इसमें डिपर जेन कितना करना था हमको 1.27 याद तो 1 तो यह याद हुआ तो 1 टू टू और 7 तो यह रहा हमारा से में ठीक है इस पॉइंट को डार करेंगे और 1 में सेम इसी लाइन में आ गया हैंगे 1 के उपर डार करेंगे हाला कि हमारा तो यहां से गलती हो चुका जो हमको पहली बता है यह यहां से आगया दिखनी पाया है थोड़ा कैमरा ओपड है नेशी के बज़र से इस लाइन को हम लोग डार कर देंगे कि इसको करने का तरीका कल भी बचाते कि इसके पैरलन में यहां पर यहां की पैंसिल से टुएस को भी हलका से चलाना है उपर क्यों लेकर जाएंगे और इधर से भी इसको करेंगे कि हमारा कोई भी इस तरह का गल्ती नहीं हो जैसे हम से भी हो गया च्छोटा सा च्छोटा नहीं बहुत है कि आम देखेंगा नमबर नहीं देगा कोई भी नहीं देगा कि इसको यहां पर करेंगे कि आरो कि यादा नहीं किस तरीके से एरो करते कल बताया थे सारा के सारा बता दिये थे कैसे लिखते हैं यह भी विद्ध होगा कि 11.43 को कैसे लिखना है यहाद है वीडियो को पुछ किजिए और खुछ से किजिए फिर हमारा से मिला यह सही है नहीं वान पॉइंट टू और यहीं बताया थे कि इसको दर्साने के लिए यहां से एक्दम पतल लाइन देंगे इसको भी एक्स्टेन करेंगे आगे क्यों और इसके परलेल में आएंगे यहां से कि इसमें कुछ चीजों का द्यान देंगे हम लिखना बता है उसको ध्यान से देखिएगा यह तो भी 11.43 सेंटीमेंटर में ठीक है और जैसे यहां पर इस लाइन को मिलब यार्ड में दिखा है तो यहां पर एक छोटा से लाइन देंगे यहां पर है और यहां प्रोंग दिखाया है इसको की चीज में यारड की बात थित में आर्ड़ज के दीखा हैं ते यार फूस्सक्तितल में देंगे और यह से अशुक्तित का लाइन जांदां ना पर इक एंच की लिक्शा कर द्याने तै को छिवें शोल यहां लिख देंगे केपिटल लेटर में लिखेंगे है अला कि इसे हम लिख देते हैं और आर्फ जो हमारा है आर्फ कितना था याद है हम को याद है आपको याद होना चाहिए वान वाइटेटीटू अजय को याद था बहुत अच्छा ठीक है यह होगा हमारे रोग्यों कम्प्रीट हो गया अगर हमारा यह अच्छा लगा हो तो हमारा चैनल को लाइक कर दें सब्सक्राइब कर दें सेयर भी करें जिन जिन के पास नहीं जा पाएगा वीडियो उनके पास ही भेज़े क्या कि सा अच्छा लगेगा तो लाइक और सब्सक्राइब कर दें सब्सक्राइब कर दें